दुनिया भर में ना नॉनवेज खाने वाले लोगों के लिए चिकन एक प्रमुख भोजन होता है। चाहे आप चिकन ब्रेस्ट खा रहे हैं, chicken salad, chicken soup, protein powder या फिर लीन मीट में से कुछ भी खाना पसंद करते हो, ये सारे ही ना स्वादिष्ट व पोषक युक्त होते हैं। दोस्तों, चिकन को अगर आप तले हुए या फिर ज़्यादा तेल में पकाया जाए तो ये हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है। इसीलिए चिकन से बेहतरीन पोषण पाने के लिए ना इसे उबाल कर यानी कि बॉईल करके खाना बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है। boiled chicken खाने में ना स्वादिष्ट होने के साथ ही इसमें मसाले ना के बराबर उपयोग होते हैं, राइट? जी हाँ, जैसे कि ना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं होता है। तो वहीं boiled chicken में ना आपको कई तरह के पोषक तत्व यानी न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम, फाइबर, प्रोटीन के साथ ही कार्बोहाइड्रेट्स आदि पाए जाते हैं। और ना दोस्तों, उबला हुआ चिकन जो है वज़न घटाने वालों के लिए बढ़िया विकल्प होता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि जब आप चिकन को उबालते हैं तो इसका फैट और तेल निकल जाता है। इतना ही नहीं, उबला हुआ चिकन खाने से आपके कैलोरीज को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। जी हाँ, बिल्कुल। तो दोस्तों, इसके साथ ही मसल बिल्डिंग के लिए उबला हुआ चिकन खाना चाहिए। ये आपकी मांसपेशियों में ताकत भरने का नेचुरल तरीका है। चिकन में मौजूद प्रोटीन ना मांसपेशियों के स्वास्थ्य को बढ़ाने में हेल्प करता है। जी हाँ, इतना ही नहीं, 100 ग्राम चिकन में ना केवल एक सौ पैंसठ कैलोरीज पाई जाती हैं। इसीलिए ये उन लोगों के लिए एकदम परफेक्ट डाइट होती है जो अपना वज़न कम करना चाहते हैं। संतुलित आहार के लिए भी ये बहुत ही बेहतर ऑप्शन होता है। तो वहीं ओवन में रोस्ट की गई चिकन ब्रेस्ट में केवल 100 मिलीग्राम ही सोडियम और कोलेस्ट्रॉल होता है और एक ग्राम सैचुरेटेड फैट होता है। तो आप चाहें तो इसे ओवन में रोस्ट करके भी खा सकते हैं, ठीक है। और हाँ, प्रोटीन के अलावा चिकन में ना फास्फोरस और कैल्शियम की अधिक मात्रा पाई जाती है। शरीर में पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम होने पर हड्डियों की स्थिति में सुधार आता है। जी हाँ, चिकन में पाए जाने वाला सेलेनियम आर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम्स को भी दूर कर देता है। इतना ही नहीं, सर्दी व ज़ुकाम में राहत पहुंचाने के लिए लोग जो है चिकन सूप का सेवन करते हैं। तो आप boiled chicken का भी सूप पी सकते हैं, ठीक है, या फिर चिकन सूप की स्टीम यानी भाप भी ले सकते हैं। इससे आपकी नाक खुल जाती है और गले का कॉन्जेशन जो होता है वो साफ़ हो जाता है। इसीलिए दोस्तों, चिकन खाएंगे अगर आप boiled chicken तो इससे पाचन क्रिया भी मजबूत होती है। और ना चिकन में फास्फोरस बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। ये दांतों के साथ ही हड्डियों की मजबूती को बनाए रखता है। चिकन का सेवन किडनी, लीवर और नर्वस सिस्टम में भी सुधार करता है, इसीलिए आप इसका सेवन कीजिए। और चिकन में ना विटामिन बी सिक्स अधिक मात्रा में पाया जाता है। विटामिन बी सिक्स दिल के दौरे से सुरक्षा प्रदान करता है। विटामिन बी सिक्स ही ना होमोसिस्टाइन के स्तर को कम करता है। होमोसिस्टाइन के बढ़ने से दिल के दौरे का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा चिकन में नियासिन भी पर्याप्त मात्रा में होता है, जो बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और हार्ट को हेल्दी रखता है।